हे गाइस, देखो आज के रेट में Market में गिरावट देखने को मिला है, काफ़ी अच्छा गिरावट देखने को मिला, ऐसा है। तो लगभग अच्छा खासा मतलब 172 पॉइंट का गिरावट देखने को मिला। पिछले पाँच दिनों से भी सर Market में थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी छाई हुई है, मतलब Market थोड़ा कंफ्यूज है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट ये किए जा रहा है सर। पिछले एक महीने से इसमें जो है आपको वीकनेस देखने को मिल रहा है, देख सकते हो एक महीने से भी आपको पूरा वीकनेस देखने को मिला, up and down up and down आपको देखने को मिल रहा है सर, ऐसा। देखिए अभी जो है सर कुछ सेंटिमेंट छाया हुआ, कहने का मतलब है सर मार्च चला गया, ठीक है। अब मार्च के बाद जो सर नेक्स्ट क्वार्टर आने वाला है ना, उसकी तैयारी करना स्टार्ट कर रहे हैं सर लोग। कहने का मतलब है कि अभी देखिए जब मार्च का रिजल्ट या कुछ भी आना होता है, डेटा आना होता है, कोई भी इन्फॉर्मेशन आना होता है, तो सर लोग दो महीने पहले से तैयारी करना स्टार्ट कर देते हैं सर, ऐसा है, क्योंकि वहाँ पर देना होता है करके। तो नेक्स्ट क्वार्टर का जो सारी चीज़ें डेटा आने वाला है सर, ये लोग पहले से प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर देते हैं। और Market में आजकल के आजकल के डेट में सर कुछ बड़ी बड़ी चीज़ें चलती हुई नजर आ रही है। तो आज के रेट में अगर आप देखोगे तो बताया जा रहा है investor lose over two lakh crore, कितना, दो लाख करोड़ रुपए, मतलब समझो सर एक बहुत बड़ी कंपनी खत्म हो गई, ऐसा है, ठीक है। सेंसेक्स यहाँ पर देख सकते हो, मिनट आपको बताया जा रहा है सेवन थर्टी थ्री पॉइंट्स आपको देखने को मिला है, ठीक है। Seven key factor behind today यहाँ पर देख सकते हो, जो ब्लड बात आपको मतलब, मतलब जो गिरावट देखने को मिला, इसके पीछे क्या क्या रीज़न है वो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये सारे रीज़न जो बताया जा रहे हैं सर वो परमानेंट रीज़न है। देखिए सर दो टाइप की सर प्रॉब्लम होती है, एक शॉर्ट टर्म टेम्प्रेरी प्रॉब्लम होता है कि हाँ चलो भाई कुछ दिन की प्रॉब्लम है ठीक हो जाएगी, है कि नहीं। दूसरा प्रॉब्लम होता है कि नहीं भाई इसको ठीक होने में तो एक साल लग जाएगा, छः महीने लग जाएंगे, तो तब तक क्या होता है कि कुछ लोग माल निकालना स्टार्ट कर देते हैं, मतलब स्टॉक के बेच के पैसा निकालना स्टार्ट कर देते हैं सर लोग। तो सबसे पहले तो सर अगर आप देखोगे R I L, H D F C bank, lead यहाँ पे देख सकते हो डबाकल, मतलब सर ये जो अच्छे अच्छे प्लेयर हैं, मतलब, मतलब इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर ये बड़ी बड़ी कंपनियां हैं सर, और अगर ये गिरते हैं, अब सर कहने का मतलब तो टाटा भी बहुत बड़ा है, टाटा तो सर इन दोनों से बड़ा है, लेकिन बस प्रॉब्लम ये है कि सर वो टुकड़ों टुकड़ों में अपने बिजनेस को बांट रखा है सर। टाटा ग्रुप का मतलब सारे बिजनेस को मिला देंगे तो वो भी बहुत बड़ा, ठीक है। तो जब बड़े बड़े प्लेयर अगर गिरते हैं ना सर, तो छोटे छोटे प्लेयर ऑटोमेटिक गिरना स्टार्ट हो जाते हैं। होता क्या है कि सर इनका वेटेज होता है Nifty के अंदर, सर इनका वेटेज होता है, अगर इनका ज़्यादा वेटेज है और ये दोनों कंपनियों का रिजल्ट खराब आया और ये दोनों स्टॉक अगर 10-10 परसेंट गिर गए और सब कुछ ठीक है इंडिया के अंदर, ग्लोबल Market में सब कुछ ठीक है, अगर कुछ थोड़ा भी इन दोनों के अंदर कुछ खराबी हुई तो सर Nifty पक्का गिरेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा वेटेज इन्हीं का रहता है। R I L, H D F C यहाँ देख सकते हो, भारती एयरटेल अमंग अदर्स, तो ये सारे जो बड़े बड़े प्लेयर हैं जिनके वेटेज Market में बहुत ज़्यादा है, ये सभी में गिरावट देखने को मिला है सर, ऐसा है। अब उसके बाद सर यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है, ठीक है, इंडिया वी आई एक्स। अब इंडिया के अंदर देखोगे तो भाई थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी देखने को मिली है सर, ठीक है। मेजर ऑफ यहाँ देख सकते हो वॉलेटिलिटी, तो वॉलेटिलिटी में सर बहुत सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। इंडिया का अगर आप देखोगे तो सर लगभग इलेक्शन आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, ऑनगोइंग इलेक्शन देखने को मिल जाएगा। भाई इंटरेस्ट रेट कट होने की जो बात है कोई ध्यान दे नहीं रहा वहाँ पर, जो कि Market के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो सारी चीज़ें। उसके साथ साथ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है इन्फ्लेशन फियर्स, भाई इन्फ्लेशन का डर है कि अगर इन्फ्लेशन दोबारा बढ़ता हुआ नजर आ जाएगा तो वो लोग इंटरेस्ट रेट कट करेंगे ही नहीं, बिल्कुल नहीं कट करेंगे। अगर नहीं कट करेंगे तो सर आने वाले दिनों में लगभग जो है मान लेते हैं दो साल तो ऑलरेडी हो गया, तो आने वाले और दो साल इसी तरीके से चल गया तो सर चार साल हो जाएगा, तो लोग इसको एक्सेप्ट कर लेंगे सर। और ये क्या होगा कि लगभग जो है मतलब एक धुंधला सा लोग भूल जाएंगे, फिर उसके बाद सर Market में इसका कोई खास इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, ऐसा है। तो इसीलिए सर लगभग जो है कि इन्फ्लेशन अगर बढ़ता हुआ नज़र आ गया तो ये एक इन्फ्लेशन का फियर है, क्योंकि अमेरिका में सर कुछ ना कुछ ऐसे आपको देखने को मिल रहे हैं, कुछ ना कुछ ऐसे लगभग प्रॉब्लम जिसकी वजह से डर है कि इन्फ्लेशन बढ़ जाए। जहाँ पर यहाँ पर बोल रहे हैं कि इन्फ्लेशन पाथ रिमेन अनचेंज्ड, तो अगर इन्फ्लेशन का जो रास्ता है अगर वो अनचेंज्ड रहता है, उसको चेंज होना है सर, घटना है उसको, लेकिन अगर नहीं घटता है तो इंटरेस्ट रेट जो है सर वो मे बी मे बी मतलब बढ़ भी सकता है। तो ये एक टेंशन देता हुआ नज़र आ रहा है सर। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है हायर फॉर, यहाँ देख सकते हो लॉन्गर इंटरेस्ट रेट। तो भाई मतलब जो है पहली बात कि इंटरेस्ट रेट ऊपर के ऊपर ही है सर, ऊपर से कभी नीचे आएगा पता नहीं चल पा रहा, क्योंकि इन्फ्लेशन की वजह से कहीं ऐसा ना कि सर ये लोग इंटरेस्ट रेट और बढ़ा दे, क्योंकि महंगाई बढ़ा तो और इनको बढ़ाना पड़ जाएगा। क्योंकि सर इन्होंने अमेरिका को कोई ठीक ठिकाना नहीं है सर, इलेवन टाइम्स इन्होंने इंटरेस्ट रेट बढ़ा रखा, कितने बार? इलेवन टाइम्स इन्होंने इंटरेस्ट रेट बढ़ा रखा। तो सर एक या दो बार और बढ़ा देंगे तो इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इस बात का भी डर है सर, अगर इंटरेस्ट अगर इन्फ्लेशन नीचे नहीं आया तो। तो अब इस बात का डर है कि भाई ये जो कैलेंडर ईयर देखने को मिल रहा है क्या इसमें कुछ होगा, क्योंकि एक बार तो मतलब फेड की तरफ से बोला गया कि भाई हम तीन बार इंटरेस्ट रेट कट करेंगे 2024 में। 2023 में तो सर इन्होंने कुछ भी नहीं बोला, लेकिन 2024 में बोला। अब तो सर तीन चार महीने चले गए हैं, और जब इनको इंटरेस्ट रेट कट करना होगा तो सर क्वार्टर ऑन क्वार्टर ही कट करेंगे। ऐसा नहीं है कि किसी भी मंथ को उठा लेंगे, हाँ भाई आज कट कर दो, ऐसा नहीं होता है सर, क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये लोग डिसाइड करेंगे, समझ रहे हो ना। तो तीन चार महीने चले गए, तो अगले क्वार्टर से अगर अगले क्वार्टर में इंटरेस्ट रेट नहीं कट हुआ तो Market के लिए थोड़ा सा मतलब जो है कि डर सा हो जाएगा कि भाई कहीं उल्टा ना हो रहा, Market उसके उल्टा ना काम करना स्टार्ट कर दे। और ऊपर से इस तरह अगर आप देखोगे तो भाई प्री इलेक्शन, इलेक्शन इंडिया के अंदर भी है, इलेक्शन अमेरिका के अंदर भी है सर। ये जो लोकसभा इलेक्शन आपको देखने को मिला, इसका इम्पैक्ट आपको Market में देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। तो वही बताया जा रहा है कि एनालिस्ट, जो बड़े बड़े एनालिस्ट हैं सर, वो बिलीव करते हैं, बिलीव यहाँ देख सकते हो वॉलेटिलिटी could raise, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है रेज। क्यों? क्योंकि भाई फोर्थ इलेक्शन यहाँ पर जो sorry sorry fourth June election result date जो है सर, इसके वजह से। अब इलेक्शन में सर मतलब चाहे जो भी हो, याद रखिएगा कि सर जब रिजल्ट आने वाला होता है, जब रिजल्ट आने वाला होता है किसी स्टूडेंट का या कुछ भी, किसी भी स्टूडेंट का रिजल्ट आने वाला होता है, तो सर उनको डर सा रहता ही है कि भाई मेरा रिजल्ट आने वाला है, क्या करूँ, कैसा होगा, क्या होगा, है कि नहीं? हालांकि स्टूडेंट ने पूरी मेहनत किया है, लेकिन सर यहाँ पर केवल दो ही कॉम्पिटिटर है, कम ऐसा नहीं है कि दोनों पास हो जाएंगे सर, एक पक्का फेल होगा ही होगा और एक ही पास होगा, दो है। तो सर इस बात का भी टेंशन है क्योंकि दोनों पार्टी जो है खुलेआम मतलब जो है पूरी कोशिश में लगे हुए सर। खुलेआम ये लोग पैसा बांटे जा रहे हैं, बांटे जा रहे हैं, उसके साथ साथ सर ये लोग मेहनत किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, चारों तरफ से सर दिन रात मतलब कुछ ना कुछ ये लोग किए जा रहे हैं, विधायक से, सीएम से, मतलब गठबंधन, हर चीज़ ये लोग इतना मेहनत कर रहे हैं सर, अपनी पूरी ताकत लगा रहे हैं। तो इसी की वजह से सर लगभग जो है ये वॉलेटिलिटी छाया हुआ कि कभी कांग्रेस बाजी मार दे रहा है भाई, कभी बीजेपी बाजी, बाजी मार दे रहा है, कहीं पर ये कहीं पर वो। तो इसी वजह से Market भी लगभग up and down up and down हो रहा है, इसको भी क्लियरिटी नज़र नहीं आ रही है। और sir US job data, America का सर जो जॉब डेटा है ना, अगर वो अगर वो उनके गवर्नमेंट के हिसाब से नहीं आया तो सर वो जो है बताया जा रहा है कि वो इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने में मदद करता है, मदद करता है सर जॉब डेटा। वो लोग सर क्या करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा तो सर एम्प्लॉय को निकालना स्टार्ट कर देते हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं ना सर, वो एम्प्लॉय को निकालना स्टार्ट कर देते हैं सर, ऐसा होता है। क्यों? क्योंकि सर महंगाई को घटाने के लिए ऐसा है, इस तरीके से। तो अगर उनका जॉब डेटा अगर थोड़ा भी गड़बड़ नज़र आता है, थोड़ा भी गड़बड़ नज़र आता है, तो सर ये भी इन्फ्लेशन की तरह ही एक डेंजर सिग्नल होता है कि Market को गिरा के रख सकता है सर, ऐसा है। और क्रूड सप्लाई की बात करते हैं सर, तो क्रूड तो देखोगे तो भाई मैं आपको बोलूँगा जब तक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पूरे इंडिया के कोने कोने में ना आ जाए तब तक सर क्रूड से हमें डरना ही पड़ेगा। याद रखिए क्रूड ऑयल एक ऐसा चीज़ है जो इंडिया को मतलब आराम से एक दिन के अंदर मतलब जो है बहुत अच्छा खासा जो है Market में गिरावट दिखा सकता है सर, क्योंकि हम लोग डिपेंडेंट हैं सर। आपके पास कार हो या आपके पास सर टू व्हीलर मान लेते हैं, टू व्हीलर हो या हेवी व्हीकल्स हो, ट्रक व्रक वगैरह हो या टिपर बोलते हैं, चाहे जो भी बोल सकते हैं, हेवी व्हीकल्स या बस वगैरह हो सर, आज भी अगर आप देखेंगे तो मोर देन 90% व्हीकल्स में पेट्रोल और डीजल ही इस्तेमाल किया जाता है सर। हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ चल तो रहे हैं लेकिन पूरे कंप्लीट वे में नहीं चल पाए हैं सर, ऐसा है। तो आज भी सर क्रूड ऑयल अगर कुछ होता है तो ये हर चीज़ में इंपैक्ट डालेगा सर, हर चीज़ में महंगाई बढ़ा देगा सर, खाने से पीने से लेकर सांस लेने तक, जाने से लेकर आने से लेकर हर चीज़ में सर, एक एक चीज़ों में सर ये इन्फ्लेशन बढ़ा देगा। तो क्रूड एक बहुत बड़ा डेंजर सिग्नल देता है। और सर ये जानबूझ के एक मतलब जो है षड्यंत्र की तरह खेला जाता है। जहाँ से सर क्रूड ऑयल आता है ना, वो लोग क्या करते हैं, उनको भी पता है कि भाई अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में खेलने वाले हैं। हाँ बिल्कुल ये लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर काम कर रहे हैं। अगर हम खुले आम जी भर के अगर क्रूड ऑयल देंगे, जी भर के अगर हम क्रूड ऑयल देंगे तो ये लोग भाई हमसे सस्ते में भी ले लेंगे और कल के डेट में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी बना लेंगे, तो भाई हम तो गए काम से। तो ये लोग क्या करते हैं, जो लोग क्रूड ऑयल वाले हैं सर, वो लोग क्या करते हैं, जो लोग सप्लाई करते हैं, वो लोग बोलते हैं कि भाई देखो मान लेते हैं कि हम 100 लीटर हम पर डे मान लेते हैं, एग्जाम्पल मान लेते हैं, ठीक है, बैरल के हिसाब से होता है, लेकिन आप मान लीजिए कि 100 लीटर पर डे जो हम इंडिया को सप्लाई करते हैं, एक काम करो यार, 100 लीटर के जगह आप एक काम, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक है, इतना नहीं होता है, ठीक है, मजाक में मत लीजिएगा, लेकिन एग्जाम्पल दे रहा हूँ, 100 लीटर की जगह इंडिया को केवल जो है तुम केवल जो है 75 लीटर दो, केवल 75 लीटर ही सप्लाई करो।
अब इंडिया बोलेगा यार सेवेंटी फाइव से तो हमारा कुछ नहीं होने वाला, ट्वेंटी फाइव तो हमें चाहिए ही चाहिए भाई, चाहिए ही चाहिए और ट्वेंटी फाइव चाहिए। तो फिर इंडिया बोलता है कि देखो भाई थोड़ा और पैसे ले लो लेकिन दे दो। तो होता क्या है कि सर ये लोग ना प्राइस बढ़ा देते हैं उस टाइम। तो क्या करते हैं यहाँ पर सर सप्लाई को कम कर देते हैं, तो प्राइस ऑटोमेटिक बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि Market में है नहीं सर वो चीज़ें। अब मान लेते हैं क्रूड ऑयल है ही नहीं, अब केवल मान लेते हैं कि केवल जो थोड़ा ही बचा हुआ, तो सारे देश जो है सर वो बोलेंगे मुझे चाहिए मुझे चाहिए, तो उसके लिए सर बिड लगना स्टार्ट हो जाता है हायर प्राइस। तो इस वजह से सर ये लोग ना प्रोडक्शन करना कम कर देते हैं ताकि उसका प्राइस बढ़ जाए और क्रूड ऑयल हमारे पास ज़्यादा मात्रा में बचे भी रहे, ऐसा होता है। तो इस टाइप की चीज़ें देखने को मिलती है और ये सारी चीज़ों की वजह से सर Market में गिरावट देखने को मिलता है। तो मैं आपको इतना बोलूँगा कि देखिए ज़्यादा टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, जितनी भी थी सब टेम्परेरी था सर, सबका मतलब सब टेम्परेरी था। जो भी होगा छः महीने या एक साल के आजू बाजू मुझे लगता है छः महीने ज़्यादा ज़्यादा लेके चलो सर। छः महीने के बाद खुशखबरी आना स्टार्ट हो जाएगा, इलेक्शन हो चुका रहेगा, इंटरेस्ट रेट को कट कर, कट करने की लगभग जो है कि हम नियरेस्ट पहुंच जाएंगे सर, कट करने वाला जो दिन है वो सामने आना स्टार्ट हो जाएगा और यूएस का जॉब जॉब डेटा भी है तब तक ठीक हो जाएगा सर, और क्रूड ऑयल का जो है वो धीरे धीरे डिपेंडेंसी भी घटना स्टार्ट हो जाएगा। बाकी तो सर रशिया सप्लाई करता ही है क्रूड ऑयल अच्छी मात्रा में, तो ये सारी चीज़ें धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगा। बाकी आपको क्या लगता है आप अपनी राय कमेंट में लिख सकते हैं, और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हैं, जहां पर demat account फ्री में होगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में सर। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना demat account ओपन कर सकते हैं सर, बिल्कुल फ्री में।